Losing time, I'm fading.
Good morning everyone, welcome to our Top Point channel. Hope everyone is well and fine. तो आज की हमारी video Toyota Hilux pickup D four D की बारे में है। बहुत नीट एंड क्लीन गाड़ी है। 1997 model है, जेडीएम है, जापान जेडीएम से इंपोर्ट है। जिस तरह आप दोस्तों के पता होगा कि 1997 1998 में सिक्स जनरेशन की जो Toyota Hilux Pickup है वो जापान में मैन्युफैक्चरिंग होना बंद हो गई थी। आ, उसके बाद पाकिस्तान में, बर्मा में, नॉर्थ अमेरिका के कुछ कंट्रीज़ में और थाईलैंड वगैरह में जो है वो हाइलक्स के डिफरेंट वर्जन बनते हैं, जो अभी तक नाइन जनरेशन आ चुकी है। लेकिन इस गाड़ी के बारे में बात करते हैं। और अगर आप फर्स्ट टाइम चैनल पर आए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब भी कर दे और साथ में बेल नोटिफिकेशन भी लगा दे। हाइलक्स डी फोर डी और जी वेरिएंट के साथ ये है। इसमें जो है वो इंजन चेंज हो चुका है, फोर के पेट्रोल इंजन के साथ ये गाड़ी है। मॉडिफिकेशन इसमें हो चुकी है। फ्रंट लुक आप देख ले, बहुत खूबसूरत फ्रंट लुक और हाँ, बहुत खूबसूरत नीट एंड क्लीन गाड़ी है। इंटीरियर भी मैं इसका आपको दिखाऊंगा। वीडियो सिर्फ़ और सिर्फ जो पिकअप हाइलक्स low roof मतलब उस दोस्तों के लिए है जो इन पसंद करते हैं। आप बहुत खूबसूरत नीट एंड क्लीन इंजन है, आप देख सकते हैं। चार हज़ार सीसी की का इंजन है इसमें और इंजन बे बहुत साफ़ है। गाड़ी को वेल मेंटेन रखा गया है। जिस दोस्त की भी है अल्लाह उसको नसीब करे। आ, बहुत खूबसूरत मेंटेन की गई है और आ, मतलब आप इंटीरियर भी जब मैं आपको दिखाऊंगा तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा। आ, तो ये सिक्स जनरेशन की गाड़ी है और जे डी एम है। इसमें फिर पाकिस्तानी वर्जन भी कुछ अवेलेबल है। ब्लू इंटीरियर के साथ है, थ्री स्पोक इसका स्टेयरिंग है, आप देख सकते हैं बहुत खूबसूरत। और ये ब्लू इंटीरियर मुझे बहुत पसंद आया और आप देख सकते हैं। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई थी, वो उसका ग्रे इंटीरियर था, लेकिन ये ब्लू गाड़ी और उसके साथ ब्लू इंटीरियर तो उसका मज़ा ही कुछ और है। बहुत खूबसूरत लुक दे रही है, आप देख सकते हैं। और जो है गियर लीवर भी इसका जो है वो स्टेयरिंग में है तो इजी हो जाता है, ऑटोमेटिक है। पिछले वाली गाड़ी जो मैंने आप दोस्तों को दिखाई थी वो मैनुअल थी, मैनुअल ये भी है लेकिन उस नीचे गियर था, तो इसमें ज़रा इजी हो जाता है। और आगे भी सोफ़ा सीट है और पीछे तो है ही सोफ़ा सीट फुल फ्लेज। तो उम्मीद करता हूँ कि ये एक छोटी सी वीडियो थी, आप दोस्तों को पसंद आई होगी। और, और इस तरह की मज़ीद वीडियोस देखने के लिए आप हमारा चैनल जो है Auto Point लाजमी सब्सक्राइब करें। इंशाअल्लाह जब कभी भी कोई इस तरह की यूनिक गाड़ी देखने को मिलेगी तो मैं इंशाअल्लाह आपको उसके साथ शेयर करूँगा।